Hi guys, this is me Saman Simran. Welcome back to my channel cook with Saman Simran. तो आज मैं लाई हूँ अपनी पर्सनल फेवरेट की वीडियो आप सबके लिए। तो ये है Caramel Custard Pudding. ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने व्यूअर्स के लिए एक बार ये रेसिपी लेके आऊँ। तो ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनने वाली है और eggless है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक पैन ले रही हूँ नॉन स्टिक वाला, और उसमें मैंने डाल दिया है हाफ़ कप चीनी ताकि ये कैरमल हो जाए। और यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल लो है हमारी, हम शुगर को कॉन्टीन्यूसली चलाएंगे ताकि ये अच्छी तरीके से कैरमल हो जाए। तो ये देखिए कैरमल सॉस बन के तैयार है। इसमें एक चावल का दाना है, इसको आप लोग इग्नोर करना। तो अब मैंने यहाँ पे ले ली है कटोरियाँ। कटोरियों को मैंने बटर से ग्रीस कर लिया था और यहाँ पे मैं इसे दो कटोरी में सेट करने वाली हूँ। तो हम हाफ हाफ दोनों में क्वांटिटी डाल देंगे इस कैरमल की। और अब मैंने यहाँ पे ले ली है एक कटोरी और उसमें डाल दिया है मैंने दो बड़े चम्मच वेनिला कस्टर्ड पाउडर को और उसमें तीन बड़े चम्मच मिल्क को मैंने डाल के एक पेस्ट सा बना लिया है, बिल्कुल लम्स फ्री। और यहाँ पे मैंने ले लिया है हाफ़ लीटर मिल्क। मिल्क में मैंने according to taste sugar add कर दिया है, तकरीबन चार बड़े चम्मच होंगे। और अब मैं इसे अच्छी तरीके से गर्म करूँगी और जब तक चीनी नहीं मेल्ट हो जाती तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। फ्लेम हमारा मीडियम है। अब हमारा मिल्क अच्छी तरीके से उबल चुका है तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये कस्टर्ड वाला मिक्सचर और इसे हम लगातार चलाते हुए कुक करेंगे। ऐसा ना हो कि हमारी गुठलियाँ बनना स्टार्ट हो जाए इसमें, इसीलिए हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे। ये सारी टिप्स है, आप इन सारे चीज़ों को अच्छे से फॉलो करें और इस रेसिपी को आप बिल्कुल मेरे स्टाइल में इंजॉय कर पाएंगे। तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, ये पोरिंग कंसिस्टेंसी में होगी। तो बिल्कुल इसी तरीके का हमें बना के निकाल लेना है। और आप देख ही सकते हो कि ये पोरिंग कंसिस्टेंसी है, लेकिन ये थोड़ी सी थिक है, तो इस बात का आप ध्यान रखना। और अब मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं यहाँ इसे स्टीम कर लूँगी। मैंने इसे बटर पेपर से कवर कर लिया है और इसे स्टीम कर लेंगे हम चार से छः मिनट के लिए। आप चाहो तो एल्युमिनियम फॉइल से भी इसे कवर कर सकते हो। ये स्टीम होके सेट हो चुकी थी, मैंने इसे फ्रीज़ में डाल दिया था तकरीबन दो घंटे के लिए। अब ये पूरी तरीके से कूल डाउन हो चुकी है और सेट हो चुकी है। तो मैं इसे स्पून की हेल्प से थोड़ा सा लूज़ करेंगे और अब मैं इसे अनमोल्ड कर रही हूँ। तो आप देख सकते हो हमारी pudding काफ़ी अच्छी तरीके से निकल चुकी है। तो यहाँ पे मैंने एक कैरमल से ही डेकोरेटिव पीस बना के रख ली थी, तो मैंने इसे सर्व कर लिया है और हमारी pudding बनके बिल्कुल तैयार। अगर आपको ये सिंपल स्टेप्स के साथ बनने वाली Caramel Custard Pudding की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है कुक विद एस एस। और आपकी अगर कोई क्वेरीज़ है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और आप चाहो तो मुझे ईमेल भी कर सकते हो। Thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe.